नमस्कार प्रियमित्रों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं 3400 समधान गंगाराम राशीरतन केंदर में आपका हारदिक स्फवागत है दोस्तों यह जो फायर ओपल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह ओस्ट्रेलिया का नैचूरल फायर ओपल है और इस package की विशेषता यह है कि सारे के सारे fire opal double firing में है आम तोर पर fire opal single firing में होता है यह double fire है बहुती साफ सुतरे पीस है और इस package में मेरे पास 5 karat से लेकर के 14 karat तक के पीस available है यानि कि आपकी जो भी requirement है पूरी की जाएगी आपको 7 केरेट चाहिए 8 केरेट चाहिए 6 केरेट चाहिए जैसा भी माल आपको चाहिए सभी परकार का जो साइज है इस पैकिट में अवेलिबल है और दोस्तो इसकी कीमत हमने आप लोगों की सुविधा के लिए रखी है 3000 रुपे पर केरेट बहुती शांदार पीस हैं बहुती शांदार माल हैं 3000 पर केरेट में दोस्तो आप इससे लो क्वालिटी के या इससे ज़्यादा बहतर फायर ओपल खरीदने के लिए मुझे वोटस अप कर सकते हैं और यदि आप जोतिस के दुआरा अपनी समस्त समश्याओं का समधान चाहते हैं या आप बहुत अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदना चाहते हैं पुखराज खरीदना चाहते हैं स्रेलंका में नीलम आपको चाहिए अच्छी सरेनी का पन्ना आपको चाहिए otherwise कोई भी श्टोन आप खरीदना चाहते हैं तो हमारे यहां से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठी बनाकर सिद्ध पूजा पाट करके इंसुरेंस कराकर कोरियर के द्वारा भेजी जाती है दोस्तो आप सीधे सीधे मुझे कौल उसके लिए कर सकते है तो बहुती शांदार पैकिट है बहुती शांदार यह माल है जो आप देख रहे हैं और दोस्तो ओपल आम तोर पर शुक्र ग्रह के लिए धरन किया जाता है बहुतिक सुखों की प्राप्ति के लिए प्रेमिका और पत्नी से सहयोग के लिए और मानसम्मान की प्राप्ति के लिए रोमांटिक लाइफ को कमफर्ट करने के लिए फायारोपल पहना जाता है शुक्र के बारे में शास्त्र कहता है संपद वाहन वस्त्र भूसन निधी द्रव्यानित और यत्रिकम संपत्ति वाहन वस्त्र भूसन खजाना इन सब के पड़ति निधी शुक्र हैं कवित्व के लेखन के विद्वत्ता के धर्म सास्त्रों का अध्यन करना वेदों का अध्यन करना तंत्र साधना ये सब शुक्र की किरपा से ही संबब होती है तो यदि आपका तुला वरस या तुला मकर या कुम लगन है या मितुन लगन है तो ओपल आपको बनता है यह है उपल आप खरीद सकते हैं दोस्तों काम ना करता हूँ वीडियो आपको अच्छे लगी होगी वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और सब्सक्राइम माई चाइनल मिलते रहेंगे ऐसे ही छोटे छोटे परश्चान दार रतनों के साथ भुष्चा में भी वो मुस्कुराते हुए तब तक के लिए नमस्कार